हमारे चैनल को करें सब्सक्राइब, प्रेस करें बेल आइकन ताकि हर खबर सबसे पहले पहुँचे आपके पास आपके खास दिनों के हर आयोजन को बनाईए हमारे साथ, बिहार में तेजी से फैल रहा कोरोना, आवाशिय विद्याले में चार छात्नाएं मिली कोरोना पॉजिटिव, बिहार में कोरोना का आकड़ा 600 के पार पहुच गया है, पिषले 24 घंटे में 135 नए मरीज मिले हैं और कोरोना ने लोगों की परिशानी बढ़ा दी है, दो दिनों की गिरावट के बाद कोरोना ने फिर से रफ़तार पकड़ ली है, पिषले 24 घंटों में कोरोना के 10,542 नए मामले सामने आये हैं, बुदवार को सरकार की तरफ से जारी किये गया आकड़ों के मुताबिक बीते 24 घंटे में कोरोना वाइरस के 10,542 नए केस मिले हैं, वहीं नए मामलों के चलते अब देश भर में एक्टिब मरीजों की संख्या 63,562 हो गई है, कोरोना वाइरस से बीते 24 घंटे में 27 लोगों ने अपनी जान गवाई है, महरास्ट में सबसे ज्यादा मौते हुई हैं, यहाँ 6 लोग कोरोना के चलते मर गए हैं, दिल्ली में 5 की जान गई है, 36 गड़ में 4, करनाटक में 3, हिमाचल में 2, राजस्थान में 2 लोगों ने अपनी जान गवाई है, जबकि केरल, पुडुचेरी, पंजाब, तमिलनाडू और यूपी में एक-एक व्यक्ति की मौत हुई थी, बिहार में कोरोना के 135 नए मरीज मिले हैं, आध नवादा, पूणिया, रोता, सहरसा, सारन, सिवर और बेतिया से भी कोरोना के positive case मिले हैं, तो आप रहिए साबधान, क्योंकि कोरोना तेजी से पैर पसार रहा है, नरकटिया गंद से ताजा जानकरी है, कोरोना को लेकर जो चौकाने वाली है, वहाँ चार बच्चे कोरोना positive पाए गया है, यह एक आवासिय विद्याले से खबर है, फिलहाल चारों बच्चे को विद्याले के कमरे में कॉरंटाइन कर दिया गया है,